भाई साहब बोर्ड एग्जामिनेशन के चक्कर में ना हम क्या-क्या भूल जाते हैं, है ना। आप एग्जामिनेशन जाते हो बहुत सारी चीजें लेकर और वहां पर फिर, अ, एग्जामिनेशन शुरू होता है, एग्जामिनेशन के पेपर में बहुत सारी चीजें भूल जाते हैं और उसके बाद एग्जामिनेशन लिखने के बाद वहां पर बहुत सारी चीजें भूल कर आ जाते हैं। अब ये मुझे समझ में कैसे आया, बहुत सारे बच्चे हमारे शॉर्ट्स के कमेंट्स में कह रहे थे कि सर हम तो ये भूल गए, हम तो वो भूल गए, हम तो ये करना भूल गए। तो आज मैं आपको बिना टाइम बर्बाद के बस बताने वाला हूं कि भाई पांच ऐसी चीजें जो आपको रीचेक करनी है, चाहे वो पेपर की चीजें हो या तो पेपर देने से पहले हो या पेपर देने के बाद हो, जो आपको याद कर कर वापस लेकर आना है और चेक भी करना है वहां पर आपके एग्जामिनेशन लिखते वक्त। तो पांच ऐसी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और प्लीज इसको नोट डाउन करना, ज्यादा वक्त नहीं लूंगा आपका, पांच से सात मिनट, और सीधा आगे बढ़ते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो make sure to hit the like button, share this video, subscribe to the channel. और अगर आप एग्री करते हो कि हाँ सर ये तो भूलना नहीं है तो let us know in the comment section. और अगर आप ऑलरेडी आपके हिंदी या संस्कृत एग्जामिनेशन में भूल चुके हो इस चीज को तो please let me know in the comment section once again. Let's get started. या सीधा मुद्दे पर आते हैं। बस मुद्दे पर पहुंचने से पहले आपको एक और चीज बता दें, हिंदी एग्जामिनेशन के लिए हमने आपको बहुत सारे PYQs, मतलब 50 PYQs, अ, 100 PYQs हमने लिटरेचर, 100 PYQs grammar के दिए थे, तो वही हम आपके लिए इंग्लिश के लिए करना चाहते हैं और वो भी बेहतर। तो वो मैं बता देता हूं आपको जल्दी से, सो that आपको लगे कि भाई vedantu तो बहुत सही है यार, ठीक है। तो अभी हमारा ये वीडियो चल रहा है ना, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा एक से एक ही लिंक है, देखो एक लिंक है ये, डाउनलोड Chapterwise Notes वगैरह वाला लिंक। इस लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने एक बहुत ही प्यारी सी पीडीएफ आ जाएगी। पीडीएफ का देखो नीचे एक लिंक दिया हुआ है, इस लिंक पे क्लिक कर दो, सीधा आपके सामने सबसे पहला हमने रख दिया है class 10 इंग्लिश के लिए, ठीक है। अब टू बी वेरी ऑनेस्ट, इस, अ, जैसे आपको पीडीएफ डाउनलोड होता है ना, वो पीडीएफ डाउनलोड से करने से पहले vedantu में साइन अप करना पड़ेगा फॉर एब्सोल्युटली फ्री, ठीक है। बस उतना ही, और कुछ नहीं करना है, पूरी की पूरी शीट फ्री है, ठीक है। तो हमने आपको हिंदी के लिए हिंदी का प्रैक्टिस सेट दिया था पूरा का पूरा, वैसे हम आपको इंग्लिश का प्रैक्टिस का सेट दे रहे हैं। इसी शीट में आपको दिखेगा कि भाई, अ, इंग्लिश के सारे वीडियोस का लिंक भी है टॉपिक वाइज और उनके सबके हैंड रिटन नोट्स भी हैं ओशन मैम के। अब यहीं पे थोड़ा सा इसको साइड कर दोगे तो आपको दिखेगा यहाँ पर मोस्ट रिपीटेड PYQs का सेक्शन हमने डाल दिया है, जहां पर टॉप 50 पोम के क्वेश्चंस विद सॉल्यूशंस हैं, टॉप 50 प्रोज के क्वेश्चंस विद सॉल्यूशंस हैं, टॉप 100 ग्रामर क्वेश्चंस है जो कुछ देर में अपडेट हो जाएगा। जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं इस वीडियो को तब अपडेट नहीं हुआ, लेकिन जब तक आप वीडियो देखोगे तब तक ये अपडेट हो जाएगा, तो चिंता मत करना, शीट खोल के देखना होगा। तो 50 50 100 200 सवाल यहां पर है इंग्लिश के, आपको आते हैं 40, तो जाओ और प्रैक्टिस करो अच्छे से। इसके अलावा और प्रैक्टिस करते हैं। cbse 10 के हमने इंग्लिश का लेटेस्ट कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस के साथ साथ तीन तीन प्रैक्टिस पर बना के रखे हैं विद सॉल्यूशंस। एंजॉय करिए इसका भी, अच्छे से मेहनत करिए। तो इसमें 40-40 सवाल हो गए तो 120 हो गया, ऑलरेडी हमने आपको 200 दे दिया तो 320 सवाल हो चुके हैं। अब आगे बढ़ते हैं और उसके अलावा इस पे जो है ना प्रैक्टिस टेस्ट में पेपर्स में और लंबा और बढ़ाने वाले हैं, 2-3 पेपर और ऐड करने वाले हैं, तो कुल मिलाकर 500 भाई सवाल तो हो चुके हैं आपके। अब उसके अलावा हम आपके ग्रामर वाइज टॉपिक वाइज भी क्विजेस ऐड कर रहे हैं इसमें। तो आप जैसे डिटरमाइनर्स क्विज देख सकते हो, मॉडल्स क्विज देख सकते हो, रिपोर्टेड स्पीच क्विज देख सकते हो। आप जैसे ही क्लिक करते हो आपके सामने वो क्विज का लिंक खुल जाएगा, you can start taking the test और the quiz. How amazing is that, है ना। तो इसमें एडिशनल क्वेश्चंस भी है ग्रामर बाय ग्रामर, क्योंकि ग्रामर में ही एक ऐसा पार्ट है जो आपके हाथ में भी और थोड़ा सा आपको टेंशन होता भी है। तो बच्चों जाओ, पूरी मेहनत करो। हमने बस इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए आपके लिए ढेर सारा कंटेंट दे दिया है, बस आपको वक्त निकाल कर जितने वक्त दिन बाकी हैं पढ़ाई के साथ साथ प्रैक्टिस करते जानी है। अब सीधा मुद्दे पर आते हैं। सॉरी मैंने आपका अगर थोड़ा सा भी वक्त बर्बाद किया हो। सबसे पहली चीज जो आपको बोर्ड एग्जामिनेशन में नहीं भूलनी और रीचेक करनी है, और वो है एग्जामिनेशन के इंस्ट्रक्शंस। हिंदी पेपर देखे आए ना तो समझ में आ गया होगा कि भाई सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, इन्विजिलेटर की बातें सुनना, पेपर को बराबर से भरना, आपके आंसर शीट का जो पहला ओएमआर शीट है उसको भरना बहुत जरूरी है, और रीचेक जरूर करें हर एग्जामिनेशन में। ओवर कॉन्फिडेंट ना हो जाए कि भाई हमने एक एग्जामिनेशन तो ऑलरेडी दे दिया है तो शायद अभी हम गलती ना करेंगे, तो ऐसे ओवर कॉन्फिडेंट बिल्कुल नहीं करना बच्चों, क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंस में ही बच्चों की <coughs> बहुत प्रॉब्लम्स हो जाती है ना। तो प्लीज मेक श्योर कि आप बिल्कुल ओवर कॉन्फिडेंट नहीं हो रहे हो और ओएमआर शीट को पूरे ध्यान से भर रहे हो, क्योंकि आपकी पूरी जिंदगी आपके जवाबों से ज्यादा इस ओएमआर शीट पर डिपेंडेंट है, क्योंकि भाई बहुत लंबा प्रोसेस होता है उसको चेंज करना है, तो और आपका पेपर है मानेंगे कैसे लोग, है कि नहीं। तो बात समझ में आ गया। ओएमआर शीट को बराबर भरना, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितना है वो देख लेना, और टाइम कितना अलॉटेड है वो भी देख लेना। अब देखने के बाद जब पूरा पेपर हो जाता है तो प्लीज चेक करें कि भाई जितने भी सवाल थे सबका जवाब दिया है कि नहीं, क्योंकि मेरा तो भाई बहुत बार छूटा हुआ है, आपका भी है तो let me know in the comments, ठीक है। तो ये चेकिंग हो गई। तो reading exam instructions extremely important. अब हर एग्जामिनेशन के लिए अलग अलग इंस्ट्रक्शंस होंगे, जैसे इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, तो इंस्ट्रक्शंस अलग होंगे शायद, तो मेक श्योर कि आप इंस्ट्रक्शंस बराबर अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहे हो और इन्विजिलेटर की बातों को पूरे अच्छे तरीके से सुनना। नंबर टू, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, आंसर बुकलेट को चेक करना बहुत ही सही तरीके से। अब आंसर बुकलेट में आपने जो नाम लिखा है बहुत इंपॉर्टेंट है, अपना नाम, अपना रोल नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ सब्जेक्ट का कोड और एग्जाम सेंटर नंबर, ये जो डिटेल्स है। उसके बाद फिर आप अपने पेरेंट्स का नाम भी लिखते हो और बाकी डिटेल्स लिखते हो। ये जो भी डिटेल्स आप लिख रहे हो अपने ओएमआर शीट में, इसको रीचेक करिए, बार बार करिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये डिटेल्स, ठीक है। जैसा मैंने शुरुआत में कह दिया, पेपर आपका है पहचानने के लिए कोई और तरीका है ही नहीं, यही सिर्फ एक तरीका है। तो प्लीज मेक श्योर कि भाई आप आपने पेपर में जो दिया हुआ इंस्ट्रक्शन है उसको रीचेक कर रहे हो, साथ ही साथ पेपर भरते वक्त जो डिटेल्स है, आपका जो इन्फो है उसको भी रीचेक कर रहे हो। दोबारा कर लेना, पंद्रह मिनट का वक्त होता है, बराबर से करना, ओवर कॉन्फिडेंस मामले बिल्कुल भी नहीं होना है। प्लीज रीचेक, क्योंकि मैं आपको एक हादसा ही बताता हूं। एक बच्चे का नाम बदल गया, मतलब दो नाम सिमिलर थे तो उस बच्चे ने नाम गलत लिखा, जिसकी वजह से टेंथ में वो अब ट्वेल्थ में आ चुका है, लेकिन टेंथ पास नहीं हो पाया अभी तक। क्यों नहीं पास हुआ है? क्योंकि इस गलती की वजह से कोर्ट में केस चल रहा था और, और सीबीएसई को भरना पड़ा, तीस हजार रुपए का फाइन देना पड़ा बच्चे को, समझ रहे हो आप। लेकिन दो साल तक बच्चा टेंथ के बाद आगे नहीं जा पा रहा। क्यों नहीं जा पा रहा? क्योंकि पेपर में गलती थी, मार्क्स गलती थी, बच्चा फेल हो गया, लेकिन वो पास था एक्चुअली में। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि इन छोटी छोटी गलतियों से बिल्कुल बचें। नंबर थ्री, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, एग्जाम पेपर चेक करना। मेरे को लगता नहीं मुझे इस बारे में बताने की जरूरत है। जब आप एग्जामिनेशन हो जाने के बाद आखिर में पंद्रह मिनट जब बच जाते हैं, बचाना जरूर सबसे पहले बचने के बाद पेपर को लाइन बाय लाइन चेक करिए। इंग्लिश और लैंग्वेज इस सब्जेक्ट में स्पेलिंग मिस्टेक्स बहुत होती है, स्पेलिंग्स को संभालिए, फॉर्मेट चेकिंग करिए, क्वेश्चन कुछ छूट तो नहीं गया उसको चेक करिए, क्वेश्चन बाय क्वेश्चन चेक करिए, और जहां पर भी एडिशनल आप अंडरलाइन कर सकते हो, हाईलाइट कर सकते हो पॉइंट्स को, उनको हाईलाइट करिए, उनको अंडरलाइन करिए। जहां पर भी डायग्राम बनाना होता है उनको डायग्राम बनाइए, एक्स्ट्रा डायग्राम बनाइए, कोई इशू नहीं है, पेंसिल से, रफ से, जैसे भी हो, है ना। तो ये सारी चीजें आपको करनी करनी है। Paper checking is damn important. मेरे हर एग्जामिनेशन में पांच छह, पांच से छह मार्क्स सिर्फ पेपर चेकिंग वजह से बचे हैं, वरना तो भाई कब का फेल हो जाता मैं, है ना, बात समझ रहे हो आप। <laughs> ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं टू द फोर्थ वन। बहुत सारे बच्चों ने मुझे शॉर्ट्स में बताया, सर मैं तो आईडी कार्ड स्कूल में भूल गया, सर मैं तो अपना एडमिट कार्ड स्कूल में भूल गया एग्जामिनेशन के बाद, सर मेरा आईडी कार्ड खो गया। अरे भाई साहब, बच्चों पागल हो गए क्या? अपना स्कूल का आईडी कार्ड संभाल कर रखें, अपना एडमिट कार्ड भी संभाल कर रखें भाई। एडमिट कार्ड का के थ्रू ही आप अपना पेपर चेक कर पाओगे, पेपर का रिजल्ट चेक कर पाओगे जब रिजल्ट आएगी। स्कूल का आईडी कार्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हो? तो स्कूल के आईडी कार्ड्स, एडमिट कार्ड सबको भाई प्लीज ध्यान से रखिए, संभाल कर रखिए, स्कूल में भूल करना आइए, क्योंकि एक बार जो खो गया मिलना बहुत मुश्किल है। मुझे पता है कि आपने कम से कम कॉपीज बना के रखी होगी, कॉपीज नहीं बनाई है अपने आईडी कार्ड की स्कूल और यू नो एडमिट कार्ड की, तो बना कर रख दीजिए, क्योंकि गलती से अगर भी खो भी जाता है ना तो you have it with you, the copies at least you have it with you. बाकी इन्विजिलेटर से हम बात करके सॉर्ट आउट कर सकते हैं कुछ चीजों को भी, लेकिन भूल कर बिल्कुल मत आना। चेकलिस्ट बना दो भाई, ये सारी चीजें भूलूंगा नहीं, ठीक है। Number five, the last but not the least, आपके सारे एसेंशियल जो आप लेकर जा रहे हो, ठीक है। कुछ लोग भाई वॉच खोल के रख देते हैं डेस्क के ऊपर, रखते हो ना, वॉच खोल के डेस्क के ऊपर रख देते हैं, क्योंकि भाई समय सामने सामने देखना है, समय लिखते वक्त अच्छा इतना वक्त बचा है, इतना वक्त बचा है, वॉच भूल के आ जाते हैं लोग। ज्योमेट्री बॉक्स का पेंसिल पास किया, भूल गए, पास होता हुआ ये बोर्ड एग्जामिनेशन भाई। कुछ पेंसिल तो ऐसे होते हैं, कुछ पेंसिल तो ऐसे होते हैं जमीन में गिरने के बाद घूम ही जाते हैं, पता नहीं किस यूनिवर्स में चले जाते हैं। मेरा पेन जब भी जमीन में गिरता था, डेस्क से नीचे जाता था, मैं उसको कभी ढूंढ ही नहीं पाता था, कहां गया पता नहीं, दूसरे डायमेंशन में चला गया वो तो, है ना। वो मेन कैरेक्टर है मार्वल का, ऐसा मेरे को लगता है। But you get the idea what I am trying to say, right भाई। जो भी सामान आप लेकर जा रहे हो उन सामान को वापस ले आइए, क्योंकि आपके आगे आने वाले एग्जामिनेशन में बहुत काम आने वाला है। So these were the five most important things guys you need to recheck before leaving every examination hall. हल्के में मत लेना वरना हल्का पड़ जाओगे, ठीक है। तो भाई जैसा मैं हमेशा कहता हूं, पेपर लिखकर नहीं फाड़ कर आना, इन छोटी छोटी चीजों को भी ध्यान से रखना। ऑल द बेस्ट बेटा, मुझे पूरा यकीन है कि आप हर एग्जामिनेशन में फोड़ोगे। All the best. Face paper.